हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका PKR_TECH_CLASSES में। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे RVUNL TG2 का पेपर सॉल्यूशन सेट। ठीक है दोस्तों, तो जो भी हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल PKR_TECH_CLASSES को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें। ठीक दोस्तों, तो इसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन का ये पेपर सेट होता है, जिसमें पचास क्वेश्चन नॉन टेक के होते हैं। ठीक दोस्तों, एंड सौ क्वेश्चन टेक्निकल होते हैं। तो हम लोग टेक्निकल क्वेश्चन को देखेंगे। ठीक है, तो बढ़ते हैं पेपर सॉल्यूशन की ओर। ठीक दोस्तों, तो हम लोग इसके टेक्निकल क्वेश्चन देखेंगे और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक जरूर देखा करिए, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। आने वाले एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं ये, जो काफ़ी आपके एग्जामों में मिल सकते हैं। ठीक दोस्तों, तो हम लोग देखेंगे इसके इक्यावन क्वेश्चन से, और हम लोग टेक्निकल के जो टेक्निकल ग्रेड के क्वेश्चन पेपर सेट हैं काफ़ी सॉल्व करवा चुके हैं। अगर वो आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल में जाकर उसे देख सकते हैं, और जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो बढ़ते हैं क्वेश्चन सॉल्यूशन की ओर। क्या कह रहा है पहला क्वेश्चन कि a substance that has a high retentivity can be used for the manufacture of. तो जो एक सब्सटेंस होता है जिसकी रिटेंटिविटी हाई है, ठीक है, तो उसको हम लोग किसके मैन्युफैक्चर के लिए यूज कर सकते हैं, मतलब किसे बनाने के लिए यूज कर सकते हैं। तो हाई रिटेंटिविटी मतलब जिसकी धारण क्षमता अधिक होती है, जिसकी रिटेंटिविटी हाई होती है, तो ऐसे मटेरियल दोस्तों हम लोग परमानेंट मैग्नेट्स बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, अगला question, question number fifty two, which of the following has almost no change in resistance with temperature change. मतलब ऐसा कौन सा मटेरियल होता है जिसके टेम्परेचर के बदलाव, जिसमें टेम्परेचर में कम ज़्यादा करने पर उसके रेजिस्टेंस में बदलाव नहीं होता है। ठीक है, तो ऐसा मटेरियल जिसका temperature coefficient of resistance alpha का मान जीरो के आसपास हो, तो वो मटेरियल में अगर टेम्परेचर हम लोग बढ़ाएंगे या घटाएंगे तो उसके रेजिस्टेंस पे कोई अंतर नहीं आएगा। तो ऐसा मटेरियल कौन सा होता है दोस्तों जिसका टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस होता है जीरो के आसपास, वो होता है दोस्तों मैग्निन। ठीक है, मैग्निन का जो टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ अल्फा होता है, रेजिस्टेंस होता है, वो होता है जीरो के समथिंग। अगला question, if the size of the circuit copper conductors is ten square M M then the size of earth conductor in G I wire should be. ठीक है, तो अगर एक सर्किट कॉपर कंडक्टर का जो साइज है वो टेन स्क्वायर एम एम है, तो उसके लिए जो अर्थ कंडक्टर होगा इन जी आई में, तो उसका जो डाया है वो लगभग होना चाहिए दोस्तों टेन स्क्वायर एम एम के आसपास, उससे कम नहीं होना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन, इन्वर्टर कन्वर्ट्स। जो इन्वर्टर होते हैं वो क्या कन्वर्ट्स करते हैं, तो इन्वर्टर्स दोस्तों डीसी को एसी में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, जो हमारे घरों में इन्वर्टर्स होते हैं तो वो क्या करते हैं दोस्तों, डीसी को एसी में कन्वर्ट करते हैं। अगला question, what is the normal voltage of a fully charge lead acid battery. तो जो लेड एसिड बैटरी होती है तो उसमें जो उसका जो नॉर्मल वोल्टेज होता है, फुली चार्ज वोल्टेज, वो होता है दोस्तों टू पॉइंट टू वोल्ट। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, question number 56, a material that is slightly repel by a magnet is called. तो मतलब वो मटेरियल जो मैग्नेट के द्वारा स्लाइटली रिपल कर दिया जाता है, मतलब प्रतिकर्षित कर दिया जाता है, तो ऐसे मटेरियल दोस्तों होते हैं डायामैग्नेटिक मटेरियल, ठीक है, जो चुंबक के द्वारा आसानी से प्रतिकर्षित कर दिए जाते हैं, ठीक है, जैसे कि इंसुलेटेड मटेरियल, ठीक है, सोना हो गया, इस तरह के। लेकिन जो जैसे आयरन, निकल, कोबाल्ट ये सब हो गए, ये फेरोमैग्नेटिक मटेरियल होते हैं जो चुंबक के द्वारा आसानी से आकर्षित कर लिए जाते हैं, ठीक है। अगला question, the acting contacts for a medium या high voltage circuit breaker are made of. जो मीडियम या हाई वोल्टेज सर्किट ब्रेकर होते हैं उनके जो एक्टिंग कॉन्टैक्ट्स होते हैं वो किसके बने होते हैं, तो वो दोस्तों होते हैं कॉपर टंगस्टन एलॉय के, ठीक है। अगला question, cooling of transformer is necessary to. तो जो ट्रांसफार्मर होता है उसमें कूलिंग क्यों आवश्यक है, तो दोस्तों कूलिंग आवश्यक होती है उसकी रिड्यूस प्रोडक्शन कॉस्ट को, ठीक है, जो प्रोडक्शन कॉस्ट होती है उसको रिड्यूस करने के लिए। अगला question, severity of electrical shock will be higher in which of the following. मतलब, अ, इलेक्ट्रिक शॉक से सबसे ज़्यादा खतरा किस कंडीशन में होता है, ठीक है, चांस कब ज़्यादा होते हैं, तो ये होता है दोस्तों वेट स्किन होगी, मतलब जब गीली स्किन होगी तब खतरा, इलेक्ट्रिक शॉक लगने का सबसे ज़्यादा खतरा होता है, ठीक है, क्योंकि हमारे बॉडी का जो रेजिस्टेंस होता है वो बहुत ही कम हो जाता है। अगला question, the fuse operates due to the effect of current. तो जो फ्यूज होता है वो करंट के किस इफेक्ट के द्वारा ऑपरेट्स होता है, तो ये दोस्तों होता है हीटिंग इफेक्ट के द्वारा, ठीक है, जब उसमें करंट का मान उसकी जो फ्यूज रेटिंग से ज़्यादा हो जाता है तो वो मेल्ट हो जाता है, ठीक है। और जो फ्यूजिंग और जो फ्यूज होता है उसकी जो प्रॉपर्टी क्या होती है, उसकी प्रॉपर्टी होती है low resistance and low melting point, ठीक है। अगला question, what is the inter layer insulation for small transformers. तो जो स्मॉल ट्रांसफार्मर होते हैं उनमें इंटर लेयर इंसुलेशन, अ, क्या होता है, तो इसमें जो इंसुलेशन लेयर हो, जो इंसुलेशन होता है इंटर लेयर, वो होता है दोस्तों बटर पेपर, ठीक है, जो बटर पेपर होता है, जो बटर में पेपर यूज होता है वो लगा होता है इंसुलेशन लेयर के रूप में, ठीक। ठीक दोस्तों, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 62 क्या कह रहा है कि an insulated conductor used in a switch board shall be. मतलब एक इंसुलेटेड जो कंडक्टर है स्विच बोर्ड में कैसे यूज करना चाहिए, तो वो दोस्तों होना चाहिए लिस्टेड एंड फ्लेम रिटार्डेंट, ठीक है, and rated not less than the voltage applied. मतलब उसका जो वोल्टेज अप्लाइड से रेटेड कम नहीं होना चाहिए, मतलब कि अगर 110 वोल्ट उसका सर्किट का वोल्टेज है तो उसका जो कंडक्टर है इंसुलेटेड कंडक्टर, उसका जो रेटेड वोल्टेज है वो 110 वोल्ट से कम नहीं होना चाहिए। एंड अदर कंडक्टर्स और bus bar with which is may come in contact both A and B E all of these. तो ये सारे के सारी प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए दोस्तों अगर हम लोग इंसुलेटेड कंडक्टर यूज करें स्विच बोर्ड के साथ में, ठीक है।
अगला question, a motor has become thoroughly wet because of exposure to heavy rains. Before operating the motor it is necessary to dry it out by. ठीक दोस्तों, तो क्या कह रहा है कि अगर कोई मोटर है बरसात में अगर वो पूरी तरीके से भीग जाती है तो उसको स्टार्ट करने से पहले हमें क्या आवश्यक है, क्या करना चाहिए? तो हम लोग उसको क्या करेंगे दोस्तों, तो blowing hot air by using air blower. ठीक है, तो एयर ब्लोअर के द्वारा उसको हम लोग हॉट एयर देंगे, ठीक है, जिससे कि वो पूर्णतः सूख जाए, इसके बाद ही हम लोग उसको यूज करेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन कि normally busbar should not be erected at a height less than, तो जो बसबार होती है उसको हम लोग जब लगाते हैं तो उसकी हाइट किससे कम नहीं होनी चाहिए, तो ये दोस्तों होती है लगभग 2.75 मीटर से कम नहीं होनी चाहिए कोई भी बस बार अगर हम लोग लगाएं। ठीक है, अगला question, base and cover of the wiring accessories are made of, तो जो बेस एंड कवर होते हैं वायरिंग एसेसरीज के वो किसके बने होते हैं? तो दोस्तों जो कवर एंड वायरिंग एसेसरीज होती हैं बेस एंड कवर, वो दोस्तों नॉन इग्निटेबल मटेरियल के बने होते हैं। ठीक है, अगला question, phase relationship between the applied voltage and the current flowing through the inductive circuit is, जो इंडक्टिव सर्किट है उसमें वोल्टेज एंड करंट के बीच में जो रिलेशनशिप होती है वो कैसी होती है? तो इंडक्टिव सर्किट है तो इंडक्टिव सर्किट हम लोग जानते हैं दोस्तों कि जो वोल्टेज होता है वो करंट से लीड करता है। ठीक है, तो क्या होगा, वोल्टेज क्या होगा, वोल्टेज लैग द करंट नहीं, current lead the voltage no, current lag the voltage. ठीक है, तो जो करंट होगी वो वोल्टेज से लैग करेगी। अगला question, the illumination required for a work place where fine work is performed will be in the order of, तो मतलब ऐसी जगह पे जहाँ पर फाइन वर्क करना है हमें, सूक्ष्म कार्य के लिए हमें जो इल्यूमिनेशन रिक्वायर्ड है वो कितना होना चाहिए, तो वहाँ के लिए दोस्तों जो इल्यूमिनेशन रिक्वायर्ड होगा वो लगभग होगा 1500 ल्यूमन पर स्क्वायर मीटर के। ठीक है, जो ल्यूमन होगा वो 1500 मीटर स्क्वायर ल्यूमन पर मीटर स्क्वायर के होना आवश्यक है। ठीक है, अगला question, transmission line I insulators are generally made up of, तो जो ट्रांसमिशन लाइन में इंसुलेटर होते हैं वो जनरली किसके बने होते हैं? तो दोस्तों बने होते हैं जनरली पोर्सलीन के। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, power companies are interested in improving the power factor to. ठीक है, जो पावर कंपनीज होती हैं वो पावर फैक्टर इम्प्रूव करने में इंटरेस्टेड होती हैं, क्योंकि वो क्या करना चाहती हैं दोस्तों कि जो, जो लाइन करंट होती है, ठीक है, उसको रिड्यूस करने के लिए पावर फैक्टर इम्प्रूवमेंट किया जाता है। ठीक है, चूँकि हम लोग दोस्तों जानते हैं क्या P बराबर क्या होता है दोस्तों, वी आई कॉस फाई, ठीक है। तो यहाँ से जो I L निकलता है ये वी एल I L होता है, तो I L बराबर क्या हो जाता है दोस्तों, P upon V cos phi, ठीक है। तो अगर हम लोग कॉस फाई का मान बढ़ाते हैं तो जो लाइन करंट है वो रिड्यूस हो जाती है, ठीक है, तो जिससे लॉसेस भी कम हो जाते हैं एंड जो वोल्टेज वेरिएशन होता है, वोल्टेज डिफरेंस होता है, वो भी कम हो जाता है। अगला question, question number 70, in cables the thickness of the layer of insulation on the conductor depends upon. तो जो कंडक्टर के ऊपर जो इंसुलेशन होता है उसकी जो थिकनेस होती है वो किस पर डिपेंड करती है? तो दोस्तों वो डिपेंड करती है करंट कैरिंग कैपेसिटी पर, ठीक है। सॉरी, जो इंसुलेशन है वो वोल्टेज पर डिपेंड करता है कि जो कंडक्टर के ऊपर जो केबल की जो कंडक्टर है उसकी जो इंसुलेशन की थिकनेस है वो वोल्टेज पे डिपेंड करती है, ठीक है। एंड जो ट्रांसमिशन लाइन में जो कंडक्टर होते हैं उसका जो लेयर होता, मतलब उसका जो डाया होता है वो साइज करंट कैरिंग कैपेसिटी पर डिपेंड करता है, ठीक है। अगला question, which of the following is the primary function of the fuse. तो प्राइमरी फंक्शन क्या होता है फ्यूज का? ये होता है दोस्तों प्रिवेंट एक्सेसिव करंट, ठीक है, जो बढ़ी हुई करंट होती है उसको रोकना। अगला question, the domestic voltage of 240 volt AC is called voltage. तो जो 240 वोल्ट वोल्टेज होता है डोमेस्टिक सप्लाई का, उसे हम लोग दोस्तों क्या बोलते हैं? तो वो होता है दोस्तों क्या, ये लो टेंशन वोल्टेज, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 73 कि what is the material used inside the breather to prevent moisture entering the transformer. मतलब ब्रीदर में जो हम लोग मटेरियल यूज करते हैं मॉइस्चराइज, जो मॉइस्चर जाती है इंटर करती है उससे बचाने के लिए ट्रांसफार्मर में, तो क्या होता है दोस्तों, वो होता है सिलिका जेल, ठीक है। ब्रीदर में हम लोग सिलिका जेल रखते हैं जो मॉइस्चर जाने से रोकता है ट्रांसफार्मर में। अगला question, what are the disadvantage of shaded pole motors. जो शेडेड पोल मोटर है उसका डिसएडवांटेज क्या होता है? तो दोस्तों जो शेडेड पोल मोटर होती है वो लो एफिशिएंसी पर चलती है एंड लो स्टार्टिंग टॉर्क होता है, ठीक है, and very little overload capacity, इसकी जो ओवरलोड कैपेसिटी होती है वो बहुत कम होती है। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, E A B C, all A B C, ठीक है। और जो शेडेड पोल मोटर होती है उसकी एफिशिएंसी 3 से 5% के आसपास होती है। अगला question, which conductors connect the consumers terminal to distribution. जो डिस्ट्रीब्यूशन से कंज्यूमर कंज्यूमर टर्मिनल्स तक जो कनेक्ट होता है वायर, उसे क्या कहते हैं दोस्तों, तो वो होता है सर्विस मेंस, ठीक है। एंड जो सब स्टेशन से डिस्ट्रीब्यूटर तक आता है वायर, उसे बोलते हैं दोस्तों डिस्ट्रीब्यूटर, ठीक है। एंड जो ग्रिड से सब स्टेशन तक आते हैं या पावर हाउसेस तक आते हैं वो होते हैं दोस्तों फीडर।
अगला question, question number 76, a moving iron ammeter reads 10 ampere, what is the peak current of the oscillation. ठीक है, तो जो एक अमीटर है मूविंग आयरन टाइप इंस्ट्रूमेंट वो 10 एम्पियर रीड कर रहा है। ठीक है, ठीक दोस्तों, तो क्या होगा, तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे जो अमीटर है वो 10 एम्पियर रीड कर रहा है, तो जो अमीटर होते हैं मूविंग आयरन टाइप जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो आर एम एस वैल्यू मूव कर, ए, मापते हैं, तो आई आर एम एस यहाँ पे आ गया दोस्तों 10 एम्पियर। ठीक है, तो वो क्या कह रहा है कि peak current of the oscillation, तो ऑसिलेशन की जो पीक वैल्यू होगी वो क्या होगी, तो आई आर एम एस बराबर जानते हैं दोस्तों हम क्या होता है साइनसोइडल में I am by root two. ठीक है, तो यहाँ से I am बराबर क्या हो जाएगा, आई आर एम एस है टेन इंटू रूट टू का मान है एक दशमलव चार एक चार। ठीक है, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों 40.1 एम्पियर के आसपास। ठीक है, अगला question, the disadvantage in underground cable system is, जो अंडरग्राउंड केबल सिस्टम होता है इसमें क्या डिसएडवांटेज होता है, तो जो एडवांटेज होता है अंडरग्राउंड केबल सिस्टम में वोल्टेज ऑसिलेशन, ठीक है, frequent arcing ground, difficult earth fault relaying, तो जो ए एंड बी है ये इसमें, तो इसमें सारे के सारे होते हैं ऑल ऑफ these. ठीक है, इसमें जो डिफ़िकल्टी होती हैं अंडरग्राउंड केबल में, डिसएडवांटेज होते हैं, ये सारे के सारे होते हैं। ठीक है, अगला question, on inspection the commutator of a DC generator was found badly worn out, stand papering is of no use, the best thing to do is to. ठीक दोस्तों, तो क्या कह रहा है कि मतलब इन्फेक्शन से पता चला है कि जो डीसी जनरेटर का कम्यूटेटर है वो पूरी तरीके से घिस चुका है। ठीक है, और हमारे पास जो रेगमाल है वो नहीं है, तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं सबसे अच्छा, तो हम लोग दोस्तों उसके लिए सबसे अच्छा कर सकते हैं कि जो कम्यूटेटर है उसको हम लोग लेथ में लगा दें। ठीक है, turn the commutator on a lathe. अगला question, soft connection are used to transform, जो सॉफ्ट कनेक्शन होते हैं वो क्या ट्रांसफॉर्म, क्या ट्रांसफॉर्म करने के लिए यूज किए जाते हैं। ठीक है, तो ये किया जाता है दोस्तों single phase into two phase supply.
अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, a light emitting diode produce light when it is, जो एल लाइट इमिटिंग डायोड होता है एलईडी, ठीक है, वो लाइट कब प्रोड्यूस करता है, ठीक है, तो वो दोस्तों एलईडी जो होता है वो फॉरवर्ड बायस कंडीशन में जब होता है तो वो एलईडी लाइट इमिटिंग डायोड जब लाइट इमिट करता है, ठीक है। तो इसका जो सिंबल होता है वो इस तरह से होता है, एक पीएन जंक्शन डायोड होता है, ठीक है, तो ये फॉरवर्ड कंडीशन में होता है तब लाइट को इमिट करता है। अगला question, a half wave rectifier is suitable only for, तो ये एक हाफ वेव रेक्टिफायर है वो किसके लिए सुटेबल है ओनली, तो ये होता है दोस्तों बैटरी चार्जिंग के लिए ओनली सुटेबल होता है। अगला question, LCD stands for, तो जो एलसीडी है उसका फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है, तो एलसीडी का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है दोस्तों लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, ठीक है, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। अगला question, bending angle of the hard drawn bare copper conductor for Britannia joint should be, तो जो बेंडिंग एंगल होता है हार्ड ड्रॉन कॉपर का ब्रिटानिया कंडक्टर ब्रिटानिया जॉइंट में कैसे कितना होना होता है उसका एंगल होता है दोस्तों 90 डिग्री। अगला question, which of the following transformer used for supplying general power and lighting, तो जो ट्रांसफार्मर होते हैं जनरल पावर एंड लाइटिंग के लिए कौन से ट्रांसफार्मर यूज किए जाते हैं दोस्तों, तो ये होते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर, ठीक है। अगला question, MCB is more reliable than, जो एमसीबी होता है वो किससे ज़्यादा रिलायबल होता है, किससे ज़्यादा अच्छा होता है, तो ये होता है दोस्तों फ्यूज से ज़्यादा अच्छा होता है एमसीबी, ठीक है, काफ़ी रिलायबल होता है, मतलब विश्वसनीय होता है। अगला question, thermal relay are often used in, जो थर्मल रिले होती है उसको दोस्तों हम लोग कहाँ यूज करते हैं, तो वो दोस्तों जनरली मोटर स्टार्टर्स में यूज होती है थर्मल रिले, ठीक है। अगला question, you have to rewind a motor whose operating temperature is about 130 degree centigrade, which insulation material would you select, ठीक है, तो जो एक मोटर है रिवाइंड होके आई है तो उसके ऑपरेशन में जो टेम्परेचर है वो 130 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो उसके लिए हम लोग कौन सा इंसुलेशन मटेरियल यूज करेंगे, ठीक है, तो इसके लिए जो मटेरियल होगा दोस्तों वो होगा माइका, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 88 क्या कह रहा है, the phase voltage of a star connected three phase circuit is 230 volt, the line voltage will be, तो स्टार कनेक्टेड सिस्टम है उसमें फेज वोल्टेज दिया है दोस्तों 230 वोल्ट, ठीक है, तो स्टार कनेक्शन में लाइन वोल्टेज क्या होता है, ठीक है, लाइन वोल्टेज होता है वी एल बराबर होता है दोस्तों रूट थ्री वी फेज के, ठीक है, तो रूट थ्री का मान one point seven three two into V V phase कितना दिया है यहाँ पे दोस्तों, ये दिया है दो सौ तीस वोल्ट, ठीक है। तो जब हम लोग इसका मल्टीप्लाई करेंगे, गुणा करेंगे, तो ये लगभग आएगा तीन सौ अंठानवे दशमलव समथिंग थ्री फोर के आसपास, तो लगभग होगा कितना, चार सौ वोल्ट के आसपास, ठीक है। तो जो इसका लाइन वोल्टेज होगा वो क्या होगा, चार सौ वोल्टेज। अगला question, a wire measuring one M M diameter has a cross sectional area of, ठीक है, एक वायर मेजरमेंट करना है, वन एम एम डायमीटर है जी उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया, ठीक है, तो क्या होगा, ये होगा दोस्तों zero point eight seven M M square के। अगला question, question number ninety, which one of the following derived units is of S I system is wrongly matched. ठीक है, जो एस आई सिस्टम में जो यूनिट होती है वो कौन सी मैच्ड है जो गलत है, तो फोर्स का होता है दोस्तों न्यूटन, ये सही है दोस्तों। प्रेशर की होती है पास्कल, ये भी सही है। वर्क का वोल्ट, ये नहीं होता दोस्तों, वर्क की जो मात्रक होती है वो जूल होती है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस की सीमेंस होती है, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी की होती है टेस्ला, ठीक है। तो ये सारी सही है लेकिन सी गलत है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, question number ninety one, if the resistance of the coil is पंद्रह ohm, impedance of the coil is पच्चीस ohm, the inductive reactance will be. तो जो रेजिस्टेंस है आर का मान है पंद्रह ओम एंड इंपीडेंस जेड का मान पच्चीस ओम है, तो इंडक्टिव रिएक्टेंस एक्सएल पूछ रहा है। तो चूंकि जेड स्क्वायर बराबर हम लोग जानते हैं क्या, आर स्क्वायर प्लस एक्सएल का स्क्वायर, तो आर स्क्वायर जेड स्क्वायर कितना हो जाएगा, पच्चीस इंटू पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस इक्वल टू आर स्क्वायर पंद्रह इंटू पंद्रह हो जाएगा दोस्तों कितना, दो सौ पच्चीस प्लस एक्सएल का स्क्वायर, ठीक है। तो एक्सएल का स्क्वायर बराबर आ जाएगा छः सौ पच्चीस से दो सौ पच्चीस जाएगा तो बचेगा कितना दोस्तों, चार सौ। तो एक्सएल बराबर आ जाएगा कितना, बीस ओम, ठीक है। जो इंडक्टिव रिएक्टेंस होगा एक्सएल वो आ जाएगा बीस ओम। अगला question, the equivalent of one inch in metric is, ठीक है, तो जो वन इंच है मैट्रिक्स में क्या होगा, तो जो मैट्रिक्स में दोस्तों वन इंच होता है वो होगा दोस्तों twenty five point four M M के बराबर, ठीक है। अगला question, a thermocouple is use to measure, जो थर्मोकपल होता है वो क्या मेजर करने के लिए यूज किया जाता है, तो दोस्तों थर्मोकपल जो होता है वो हाई टेम्परेचर मेजरमेंट के लिए यूज किया जाता है। अगला question, which of the following material has the highest electrical conductivity, इनमें से कौन सा मटेरियल है जिसकी कंडक्टिविटी हाईएस्ट होगी, तो इसमें दोस्तों जो सिल्वर है उसकी कंडक्टिविटी सबसे ज़्यादा होगी, ठीक है, क्योंकि इसका जो रेजिस्टेंस होता है वो सबसे कम होता है। Question number ninety five, why are AC magnets made of laminated iron, जो एसी मैग्नेट होते हैं उनको हम लोग लैमिनेटेड आयरन से क्यों बनाते हैं, ठीक दोस्तों, बिकॉज क्योंकि दोस्तों उनको हम लोग रिड्यूसिंग द हीटिंग इफेक्ट, ठीक है, हीटिंग इफेक्ट से बचाने के लिए उसको हम लोग लैमिनेटेड आयरन का बनाते हैं, ठीक है।
ठीक है, अगला question, question number 96, the maximum permissible load in a lightning sub circuit is. तो जो लाइटनिंग सब सर्किट होता है उसमें परसिबल, जो, जो वोल्टेज होता है जिसकी परमिशन होती है टोटल, तो वो होता है दोस्तों, सॉरी जो लोड होता है उसकी टोटल जो होता है वो क्या होता है 800 वाट, ठीक है, 800 वाट एंड 10 पॉइंट, ठीक है, लाइटिंग सब सर्किट। एंड जो पावर सब सर्किट होता है तो उसमें जो मैक्सिमम लोड होता है वो 3000 वाट तक हो सकता है एंड उसमें पॉइंट की संख्या हो सकती है 2, ठीक है। अगला question, dielectric strength is the fundamental property of, जो डायलैक्ट्रिक स्ट्रेंथ है वो किसकी फंडामेंटल प्रॉपर्टी होती है? तो ये दोस्तों जो डायलैक्ट्रिक स्ट्रेंथ होती है वो इंसुलेटर की जो स्ट्रेंथ होती है, ठीक है, उसकी जो प्रॉपर्टी होती है वो इंसुलेटर की प्रॉपर्टी होती है डायलैक्ट्रिक स्ट्रेंथ। अगला question, when the tube lamp is switched on there is some vibrating sound from the choke, this is due to loose, ठीक है, जब हम लोग एक ट्यूब लैम्प को स्टार्ट करते हैं, ऑन करते हैं, तो उसमें कुछ वाइब्रेशन जैसा साउंड होता है चोक में, तो वो किसकी वजह से होता है या किसकी लूज की वजह से होता है, ठीक है, तो ये दोस्तों हो सकता है स्क्रू इन द कवर, ठीक है, जो कवर में स्क्रू होते हैं वो ढीले होंगे उसकी वजह से हो सकता है, ठीक है। अगला question, field coils are wound with, जो फील्ड कॉइल्स होती हैं वो किस तरह से वाउंड की जाती हैं, किसके साथ बाउंड की जाती हैं, तो जो कॉपर वायर होता है वो इनेमल्ड कॉपर वायर होता है, ठीक है, इनेमल्ड कॉपर वायर होता है, उसके द्वारा उनको वाउंड किया जाता है फील्ड कॉइल को। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, a wire has resistance of 16 ohm, it is bent in the form, form of a circle, the effective resistance between the two points of any diameter of the circuit, ठीक है, तो एक वायर है जिसका रेजिस्टेंस 16 मीटर है, ठीक है, ये वायर है इसका रेजिस्टेंस जो है 16 मीटर है टोटल। तो अब इसको हम लोग बेंड करके एक सर्किल बना देते हैं, इस तरह से अगर इसको हमने सर्किल बना दिया, ठीक है, तो इसका वो पूछ रहा है कि इसके किसी भी दो पॉइंट में जो रेजिस्टेंस है वो कितना होगा, ठीक है। तो जब ये 16 मीटर था तो ये सर्किट बन जाएगा इस तरह से, तो इसका क्या मतलब हो जाएगा, तो ये जो आधा रेजिस्टेंस यहाँ हो जाएगा, टोटल तो है उसका 16, तो 8 ओम यहाँ हो जाएगा एंड 8 ओम इस पॉइंट पे, तो ये दोनों पैरेलल में हो जाएंगे, तो 8 और 8 पैरेलल होगा, तो इसका हम जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे तो कितना निकलेगा, वो आएगा दोस्तों 4 ओम, ठीक है। ठीक दोस्तों, तो ये था हमारा RVUNL TG-2 का Part-1, ठीक है दोस्तों, पेपर सॉल्यूशन का, जिसमें हम लोगों ने 50 क्वेश्चन को सॉल्व किया, ठीक है। और जैसे भी अगर वीडियो हमारा पसंद आता है तो वो हमारे चैनल PKR_TECH_CLASSES को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, ठीक दोस्तों। इसके हम लोग 50 क्वेश्चन अगले पार्ट में देखेंगे, ठीक है। और पूरे क्वेश्चन इसलिए सॉल्व नहीं करते हैं किसी भी पेपर सेट में दोस्तों, उससे वीडियो काफ़ी लेंदी एंड काफ़ी बड़ा हो जाता है, इस वजह से हम लोग उसको पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो अगला वीडियो हम लोग जल्दी लाएंगे, ठीक है, धन्यवाद।